हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एसोल सॉल्यूशन। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो या तो सेमेस्टर वन में है या सेमेस्टर टू में है, और उन सभी के पास में AECC यानी एबिलिटी एनहेंसमेंट कंपलसरी कोर्स में English का सब्जेक्ट है। और English में भी आप लोगों को एक बात का ध्यान रखना है कि आप लोग ये सेम English या तो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ेंगे या सेकंड सेमेस्टर में। English में भी ABC जिन तीनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए सेम बुक है, आप अपनी फ़ी रिसिप्ट पे इसको चेकआउट करेंगे और वहाँ पर आप लोगों को ये कम्युनिकेशन वाला सब्जेक्ट मिलेगा, तो ही आप इसको पढ़ना, अन्यथा नहीं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास में कंफ्यूजन है। तो आप सभी पहले अपने या तो फर्स्ट सेमेस्टर की या सेकंड सेमेस्टर की, दोनों ही सेमेस्टर की आप अपने फ़ी रिसिप्ट डाउनलोड करिए, या तो आपको ये फर्स्ट सेमेस्टर में या फिर आप लोगों के पास में सेकंड सेमेस्टर में अगर English आपने ये सब्जेक्ट ले रखा है तो आपके पास में ये सब्जेक्ट ज़रूर होगा। तो चलिए गाइस, ज़्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे अपने वे सभी स्टूडेंट्स जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में ही पढ़ते हैं, तो भाई उनका जो फर्स्ट यूनिट है theory of communication and introduction, इसको हम करने वाले हैं। हालांकि आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ये 12 पेज तक है, एक से लेकर, तो ये काफ़ी वास्ट चैप्टर है। हम एक ही वीडियो में इसको कम्प्लीटली नहीं करेंगे, तो हम आप लोगों के लिए अलग-अलग इसके जो पॉइंट्स और सब पॉइंट्स दिए हुए हैं उसको एक प्रॉपर नोट्स में, पीडीएफ में, उसके थ्रू इसको समझेंगे और आपकी जो ये क्लास है इसको बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनाएंगे। चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले आप लोगों को कोई भी चैप्टर पढ़ना है तो पहले उसके इंट्रोडक्शन के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या है या क्या नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहली बात हम किसकी बात करने वाले हैं, थ्योरी ऑफ कम्युनिकेशन। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन का सिद्धांत। आप लोगों को ध्यान रखना है। और कम्युनिकेशन का क्या सिद्धांत होता है इसका एक परिचय आप लोगों को पढ़ना है। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन लेते हैं इस पूरी के पूरी यूनिट का। तो इसमें आप लोगों के लिए बुक में भी ये बताया गया है कि communication is a feature which makes human beings different from other animals. यानी कम्युनिकेशन स्किल्स हमारी कैसी होती है, या कम्युनिकेशन जो एक, एक ऐसा फीचर है जो ह्यूमन बींग्स को बाकी जो अदर एनिमल्स हैं, अदर एनिमल का मतलब जो जीव हैंगे उनमें, पेड़ पौधों में भी उनसे डिफरेंट बनाता है। Because human can use the language like in a communication. तो ह्यूमन क्या कर सकते हैं, अपनी भाषा को कम्युनिकेशन के थ्रू व्यक्त कर सकते हैं, अपने एक्सप्रेशंस को क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेशन के थ्रू वो एक्सप्रेस कर सकते हैं। So that's why now we can say we use language to communicate which other animals Don't do या डोंट. आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो हम कम्युनिकेट कर सकते हैं दूसरे जीवों से, हम ह्यूमन बींग्स हैं और हम, हमें एक चीज़ कॉमन होती है कि हम सबसे, हम कह सकते हैं सबसे वाइस या सबसे बुद्धिमान जीवों में से एक माने जाते हैं और हम अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत अच्छी तरीके से यूज़ करते हैं और ऐसे जो यूज़ आएँगे वो अदर एनिमल नहीं कर पाते। जैसे हम कहते हैं कि डॉग जो है वो बहुत ही ज़्यादा समझदार होता है, फॉक्स बहुत ज़्यादा क्लेवर होती है, बट वो हमारे जैसे वो कम्युनिकेशन स्किल्स को यूज़ नहीं कर पाते, वो हमारी तरह कम्युनिकेट नहीं कर पाते। अब आगे बात करेंगे to understand human culture as well as civilization. हम जैसे कि मानव के कल्चर को समझना चाहते हैं या मानव की साथ साथ हम मानव मानव की सभ्यता को, सिविलाइजेशन को समझना चाहते हैं, तो हमें कम्युनिकेशन को अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। इट इज़ एसेंशियल, ये हमारे लिए ज़रूरी है, देयरफॉर इसीलिए टू स्टडी ह्यूमन कम्युनिकेशन, इसीलिए हमें जो मनुष्य है उनके कम्युनिकेशंस को पढ़ना पड़ेगा। Moreover it is also true that success people in the world are always better communicators. यानी जो भी हम देखते हैं जीवन में सफल हो गए या एक सफल व्यक्ति के लिए जो एक अच्छा कम्युनिकेटर बनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। And therefore it is essential that we learn to be effective communication. इसीलिए अगर हम चाहते हैं जीवन में सफल हो या फिर हम लोग भी आगे अच्छा कुछ करें तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम जो कैसे एक प्रभावी या एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स को बिल्ड कर सकते हैं, इसको हमें पहले समझना पड़ेगा। नाउ यहाँ पर आप लोगों को ये क्लियर हो जाना चाहिए कि कम्युनिकेशन हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, कैसे हम दूसरे जीवों से अलग कम्युनिकेट कर पाते हैं। So as to achieve our goals, अगर हम अपने गोल्स को अचीव करना चाहते हैं तो एक हमें क्या करना पड़ेगा, अच्छा कम्युनिकेटर बनना पड़ेगा। क्योंकि जब भी हम कोई एक टारगेट, कोई गोल सेट करते हैं और हमें अगर वो चीज़ प्राप्त करना है तो भाई उसके लिए हमें अपनी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसको अच्छा करना होता है। क्योंकि लाइफ में हमारे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो हमारी हेल्प कर सकते हैं, बट अगर हम उनसे अच्छी तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे तो हम लोग उनसे हेल्प कैसे लेंगे। तो इसीलिए आप लोगों को ये याद रखना है। अच्छा, अब एक English लैंग्वेज के बारे में भी आप लोगों को समझना है कि English लैंग्वेज जो है वो आप सभी के लिए आज इंटरनेशनल लेवल पर English को काफ़ी ज़्यादा टीचिंग, बिजनेस पर्पज से, है ना, ग्लोबली तौर पर हम देखते हैं लैंग्वेज को यूज़ हो रहा है। नॉट ओनली ये ग्लोबली एक लैंग्वेज बन चुकी है अब English, बट ऑल्सो ये क्या है, लिंक लैंग्वेज है। लिंक लैंग्वेज का मतलब क्या है कि ये हमारा संपर्क साधने के भी काम आता है। अगर हम दूसरे देश के लोगों से बात करना चाहते हैं, अगर हम उनसे उनकी भाषा में बात नहीं कर सकते तो English एक हमारे पास में एक ऑप्शन है, एक आ चुका है, ये एक लिंक लैंग्वेज हमारे लिए बन चुका है, which makes, which makes one marketable and almost through the world, यानी जो हमारे विश्व को हमारे बात करने के लिए, संपर्क साधने के लिए क्या कर देता है, बहुत ही ज़्यादा ईजी बना देता है। इन दिस यूनिट, यानी इस यूनिट में we will learn about the basic talent and modes of communication. इस पूरी की पूरी यूनिट में हम बेसिक मोड ऑफ कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि भाई क्या-क्या कितने तरह के कम्युनिकेशन होते हैं, क्या-क्या प्रकार होते हैं, क्या-क्या टैलेंट होना चाहिए, कम्युनिकेशन कैसे करना चाहिए, कम्युनिकेशन कैसे हम अपनी इफेक्टिव बना सकते हैं। As well as, as well as का मतलब क्या होता है, साथ साथ वी विल लर्न, हम इसके बारे में भी सीखेंगे, क्या सीखेंगे, how to effective communicators, how to be effective communicator, हम कैसे एक अच्छे कम्युनिकेटर बन सकते हैं। इसके बाद सम पीपल ऑफ, इसके अंदर हम कुछ पार्ट हमारा ऐसा भी होगा इस चैप्टर के अंदर जो है हमने कहाँ से लिया है, इस बुक का नाम है, आप लोगों को ध्यान रखना है ये आप लोगों के लिए। तो communication skills theory and practice publish from Bookex publication New Delhi. तो भाई बुकेज पब्लिकेशन के द्वारा नई दिल्ली में ही एक बुक है, उसके अंदर से हमने ये क्या लिया है, चैप्टर लिया है। अगर आप कम्युनिकेशन को और अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप ये बुक ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, जो आपको अमेजोन, फ्लिपकार्ट जैसी बेहतरीन वेबसाइट पे मिल जाएगी। चलिए अब हम बात करेंगे लर्निंग ऑब्जेक्ट। लर्निंग ऑब्जेक्ट का मतलब यह है कि हम इस चैप्टर को, इस चीज़ को क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों हमें पढ़ना चाहिए, क्या फ़ायदा मिलेगा इसका। तो by the end of this chapter, इस चैप्टर को जब हम एंड कर देंगे तो वी शुड लर्न अबाउट, हम किस किस चीज़ों के बारे में सीख चुकेंगे। ऊपर जैसे कि बात करी भी है लेकिन बट फिर भी कुछ पॉइंट्स आपको रिमेंबर रखने हैं। हम द कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कॉन्सेप्ट क्या है कम्युनिकेशन का, हम ये सीख चुकेंगे। दूसरा, दूसरी बात ह्यूमन बीइंग और यानी ह्यूमन कम्युनिकेशन और एनिमल जो है कम्युनिकेशन, यहाँ कॉम लिखा है मैंने, कम्युनिकेशन है, इसका मतलब जो एनिमल कम्युनिकेशन है उसमें क्या डिफरेंट होता है, दोनों में कैसे डिफरेंस होता है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन कैसे हम अपनी बना सकते हैं या बिल्ड कर सकते हैं, some significant chapter related to communication, यानी कुछ हमें कम्युनिकेशन की विशेषताओं के बारे में भी पता चलेगा। तो भाई नाउ यहाँ पर हम बात करेंगे, आपके पेपर में अगर ये क्वेश्चन आ जाए what is communication and define communication, कुछ भी आ जाए कि भाई कम्युनिकेशन को डिफाइन कीजिए या फिर व्हाट इज कम्युनिकेशन, तो आप लोगों को समझ जाना है। तो यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं, the world communication is use to mean any activity in which information, emotions, feelings are conveyed from one to another. यानी हम कम्युनिकेशन जो शब्द है इसका इस्तेमाल किस लिए करते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन को, अपनी इमोशंस को, यानी हमारी जो भावनाएँ हैं, हमारी जो फीलिंग्स हैं, इसको कन्वे करते हैं। एक व्यक्ति किसी दूसरे को अगर अपनी कोई भी बात बताना चाहता है, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहता है, तो वो कम्युनिकेशंस के थ्रू ही उसको एक्सप्रेस करता है। इसके अंदर the word communication Is the word communication is divide derived from, यानी इसको कहाँ से लिया गया है, तो लैटिन लैंग्वेज से लिया गया है, लैटिन वर्ड से लिया गया है। कम्युनिकेशन जो है वो लैटिन भाषा के दो शब्द है, एक कम्युनिकेयर और दूसरा भी लैटिन भाषा का ही शब्द है, वो हम नीचे बात करेंगे। कम्युनिकेट से लिया गया है, which mean यानी लैटिन भाषा में जो कम्युनिकेट शब्द है वो कम्युनिकेशन कैसे बना है, शब्द उत्पत्ति बोलते हैं। हिंदी में आपने ज़रूर पढ़ा होगा कि ये शब्द इससे लिया गया है। जैसे आप पॉलिटी भी पढ़ोगे तो उसमें आपको लिबर्टी, इक्वलिटी पढ़ना है, तो लिबर्टी शब्द भी जब आप पढ़ोगे तो आप देखोगे कि वो भी लैटिन भाषा का ही शब्द है, वो लीवर शब्द से बना है। ठीक है, ऐसी कम्युनिकेशन जो है वो ड्राइव हुआ है कहाँ से, लैटिन भाषा के शब्द से ही, ठीक है। और इसका कम्युनिकेट, इस कम्युनिकेट से हुआ है। और कम्युनिकेट जो है उसका मतलब क्या है, इसका मतलब होता है which mean to share, that is share information. यानी इसका मतलब क्या होता है कि अपनी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको शेयर करना, अपने आइडियाज़ को शेयर करना, अपने इमोशंस को शेयर करना और अपने जो भी नॉलेज है उसको शेयर करना, ये क्या कहलाता है, कम्युनिकेट, कम्युनिकेट कहलाता है। Among people to sharing meaning, आपको ये ध्यान रखना है इन शॉर्ट में, among people to sharing information. Among people क्यों? क्योंकि हम एक साथ कई लोगों के साथ में कम्युनिकेट भी हो सकते हैं, तो कई लोगों के साथ भी अगर हम कम्युनिकेट कर रहे हैं तो वहाँ पर यही शब्द होगा। It is also through that the Latin word, एक और शब्द माना जाता है कम्युनिस्ट। कम्युनिस्ट शब्द से भी माना जाता है कि भाई कम्युनिकेशन जो है इसको लिया गया है, और ये किसका क्या है, रूट वर्ड है। रूट वर्ड मतलब जहाँ से इस शब्द की उत्पत्ति हुई है, जहाँ से ये शब्द उत्पन्न हुआ है, आप लोगों को ये याद रखना है। इसके बाद में communication is the comments that that each of us sharing within a few human beings. So from that the perspective both word communicare and communicates communiques are significant in provides meanings to idea of communication. यानी इसका मतलब आप लोगों को सिंपली समझ जाना है कि जो भी कम्युनिकेशन है ये दोनों शब्दों को हम लिख सकते हैं, दोनों शब्द से ही इस कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति हुई है, आप लोगों को याद रखना है। वेदर we communicate, यानी हम किसी से कम्युनिकेट करें और मिसकम्युनिकेट करें, तो इसके लिए significant role of our everyday life, यानी हम किसी से कम्युनिकेट करते हैं या मिसकम्युनिकेट करते हैं, ये हमारे लाइफ पे डिपेंड करता है, हमारी रोज़ की लाइफ पे। As we spend a lot of time in communicating, अगर हम अपना जीवन में ज़्यादातर समय जो कम्युनिकेटिंग में ही लगाएंगे तो we communicate with our families, friends, relatives, colleagues, employers and many more. तो हम अच्छे तरीके से हम समझ सकेंगे कि अगर हम अपने दोस्तों से, अपने फैमिली मेम्बर्स से, अपने रिलेटिव्स से, अपने कलीग्स से जो आपके ऑफिस में काम करते हैं, एम्प्लॉयर्स से, यानी जो आपके नीचे काम करते हैं, तो अगर उन सबसे अगर हम बात कर लेते हैं अच्छी तरीके से, तो ये हमारी कम्युनिकेटिंग स्किल्स पे डिपेंड करता है कि हम कैसे बात करते हैं। इसके साथ very well and even within the परफेक्ट स्ट्रेंजर। तो हम ये कैसे लोगों से बात करते हैं, कितना बात करते हैं, ये तभी हमें पता चलता है। It is only through communication, ये कैसे पता चलेगा? कम्युनिकेशन से ही, that we fulfil our different needs. जैसे हमें कुछ बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है डे टू डे लाइफ में, है ना, चाहे वो पर्सनली हो, इमोशनली हो, साइकोलॉजिकल हो, एजुकेशनल हो, सोशली हो, फाइनेंशियली हो, या प्रोफेशनल हो, या कल्चरल हो। तो भाई किसी भी चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ती है जीवन में, तो भैया हम जो कम्युनिकेशन के थ्रू ही पता कर पाए। सो स्टूडेंट्स नाउ यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखनी है, we can not think of our life without communicating. यानी हम बिना कम्युनिकेशन के अपने लाइफ को हम थिंक भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते कैसी होगी। आप किसी से बात ही नहीं करोगे, आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, आप किसी डॉक्टर के पास जाओगे तो बताओगे नहीं, तो अपने लाइफ को कैसे आप सोच सकते हो, किस चीज़ की ज़रूरत है, आप कैसे आप अपने घर वालों को बताओगे। तो अगर हम कम्युनिकेशन नहीं करेंगे, संचार नहीं करेंगे, तो हम ये भी नहीं बता पाएंगे। इट इज़ एसेंशियल, ये हमारे लिए बहुत आवश्यक है, टू our existence, हमारे रहने के लिए। Therefore we should be able to communicate effectively, यानी इसीलिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इफेक्टिवली क्या कर सके, कम्युनिकेट कर सके। इन कोहेरेंट क्लियरली, हम इसको क्लियरली कर सके, है ना। और साथ ही साथ ही आप लोगों को ये भी याद रखना है कि हम प्रॉपर मैनर में इसको कर सके, तभी हम अपने लाइफ में सफल हो पाएंगे। और ये किस पे डिपेंड करता है, ये हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स पे ही डिपेंड करता है, कम्युनिकेशन पे हमारी डिपेंड करता है। आगे है communication in general and communication in professional world are different, यानी दो अलग-अलग चीज़ें हैं। अगर हम जनरली जैसे सामान्य तौर पर आप अपनी फैमिली से बात कर रहे हो तो एक वो कम्युनिकेशन का एक अलग पार्ट होता है। दूसरा कम्युनिकेशन का एक पार्ट होता है जो एक प्रोफेशनली आप यूज़ करते हो, औपचारिक रूप से ऑफिस में, आप लोग अपने जॉब पर या फिर गवर्नमेंट वर्क में, तो ऑफिशियली वो अलग होता है, प्रोफेशनली वर्ल्ड में आ जाता है आपका, और जनरली मतलब अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स उनसे आप करते हो, ठीक है। आप लोगों को ये याद रखना है। तो एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है, इन डेज यानी इन नाउ डेज आप ये भी लिख सकते हो, in days we, uh, world we communicate a lot of over mobile phones when we talk our friends, relatives and dear ones, यानी जो भी आपके प्रिय हैं, आपके हो सकता है कोई फीमेल फ्रेंड हो, आपका मेल फ्रेंड हो, जिससे भी आप बात करते हो, गपशप करते हो, तो हम बहुत से मोबाइल फ़ोन्स पे बात करते हैं। वी कम्युनिकेट्स आर, हम घंटों बात करते हैं। Where communication is not that need but every day, यानी कई बार हम ऐसी बातें भी लोगों से इतनी इतनी देर तक करते हैं जो बिल्कुल भी आवश्यक नहीं होती, यानी ज़रूरी नहीं होती। तो हम ये देखते हैं कई बार उसमें ऑप्शन हमारे, अ, ऐसे होते हैं, नॉन सेंसिकल वर्ड्स भी होते हैं या ऐसी बातें भी होती हैं जिसका कोई लाभ नहीं, कोई फ़ायदा नहीं। तो यही चीज़ें क्या होती है, ये हमारी जनरल कम्युनिकेशंस होती है, ठीक है, है ना, जनरल कम्युनिकेशन होती है। और यही क्या करती है, ये इस कम्युनिकेशन के थ्रू ही हमारी क्या है, ये बॉन्डिंग हमारी बनती है दूसरे लोगों के साथ में। आप लोगों के समझ में आना चाहिए।
But in case of the professional world it is it is damn. अगर हम बात करें प्रोफेशनली लाइफ की, प्रोफेशनली कम्युनिकेशन की, तो ये बिल्कुल ही डिफरेंट हो जाती है, बिल्कुल अपोजिट हो जाती है। हम इसमें सिर्फ सेंस और क्लियर बातों को लिखते हैं, कम्युनिकेशन के अंदर क्लियर चीज़ों को ही इंक्लूड करते हैं। आप लोगों को ये भी याद रखना है। इसके साथ में हमें लॉजिकली या कोहेरेंट जो मैनर होता है हमारा, अच्छे तरीके से बात करते हैं। If we want to make mark, suppose अगर फॉर एग्जांपल हम उस पर मार्क करना चाहें कि हम क्या चीज़ें हटाएं अपनी कम्युनिकेशन स्किल से, क्या चीज़ें रखें, तो वो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। और दूसरी बात, जैसे हम ऑफिस की मीटिंग्स में यूज़ करते हैं तो वो एक प्रोफेशनली होता है, बिजनेस पर्पज़ से होता है, वो प्रोफेशनली होता है। वो गवर्नमेंट या सार्वजनिक भलाई के लिए हम कोई काम करते हैं तो वो ऑफिशियली होता है। If you are not able to present your thoughts in a coherent logical manner choice, तो ये आप लोगों के लिए, ये ऑडियंस के लिए फिर आप लोगों का जनरली हो जाएगा, जनरली कम्युनिकेशन हो जाएगा। तो आप लोगों को ये याद रखना है। तो मुझे ऐसा लगता है भाई आज की यही वीडियो थी आप लोगों के लिए, और जिसमें हमने ये सीखा कि भाई क्या होता है, क्या होता है आप लोगों का कम्युनिकेशन और क्या नॉर्मल नॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। तो भाई आज की इस नई वीडियो से अगर आप लोगों को कोई भी वैल्यू मिली हो तो आप इस वीडियो को लाइक करना। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और अधिक से अधिक मित्रों तक हमारे चैनल को शेयर करने का प्रयास जरूर करना, ताकि इसी प्रकार की वीडियोस आप लोगों के लिए लगातार आती रहे। फिर मिलते हैं गाइस आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।